Hello everyone, welcome back once again to my channel. So last video में मैंने आपको दिखाया था कैसे टू पॉइंट में हम draw कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स। तो आज के इस वीडियो में जैसे आप देख सकते हो, you know I explain how to draw this. So आज हम एक room बनाएंगे two point perspective में। सो देखिए अगेन मैं यूज़ कर रहा हूँ two point perspective. तो पॉइंट सबसे ज़्यादा एंड में आप मार्क कर लूँ, जितना ज़्यादा आपके पास पेपर है सबसे एज में। वन पॉइंट में क्योंकि हमें अराउंड द सेंटर लेना होता है, टू पॉइंट में हम जितना दूर रखे पॉइंट उतना बेटर है हमारे लिए। सो, अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले जैसे कोई भी आप नो room या ऑब्जेक्ट देखोगे तो पहले आपको सोचना है कि कौन सा room आपको क्रिएट करना है। जैसे आ, मान लो हाइट लें room का, सेम पॉइंट से, ये जितना ज़्यादा आप इस लाइन को बड़ा कर दोगे, मान लो मैं इसका जगह मैं इतना draw कर लूँगा, इस लाइन को जितना बड़ा करोगे आप उतना room को क्या कर रहे हो, छोटा कर रहे हो, या फिर room जो वॉल है आपको कॉर्नर में शिफ्ट हो रहे हो। ठीक है, आपको room को बड़ा दिखाना हो तो इस लाइन को छोटा कर दें, room को छोटा दिखाना हो इस लाइन को बड़ा कर दें। ठीक है, ये एक बहुत बेसिक रूल है। सो, जितना भी आपको मानना पॉइंट से आप राइट साइड पॉइंट से लेफ्ट साइड एंगल को एक्सटेंड करें। ठीक है, पूरा draw करने की नीड नहीं है, अननेसेसरी फिर हमें लाइन इरेज करना पड़ेगा। इवन इस लाइन को भी थोड़ा लाइट लाइट ही draw करें, क्योंकि इसके बाद हमें जब इसमें ऑब्जेक्ट्स ऐड करेंगे तो हमें थोड़ा इरेज करना पड़ेगा कॉर्नर्स के। सेम लेफ्ट साइड पॉइंट से राइट साइड सेम उसी कॉर्नर से ही एक्सटेंड करना है आपको पॉइंट से। रैंडम कोई भी लाइन लेना नहीं लेना, जो भी डायगोनल लाइंस होंगे वो सब इधर लेफ्ट साइड पॉइंट से होगा या फिर राइट साइड पॉइंट से draw करेंगे आप। ओके, उसके बाद अभी जब हम इसमें ऑब्जेक्ट draw करेंगे, मान लो आ, मैं एक <clears throat> bedroom ऐड कर रहा हूँ और draw कर रहा हूँ। सो हाइट बेड की, अब नॉर्मल बेड का हाइट लो, फिर जो हेडरेस्ट है वो ऐड कर सकते हो या कंप्लीट हाइट लेके फिर डिवाइड कर सकते हो। मैं नॉर्मली हाइट ले रहा हूँ जहाँ पे बेड है मेरा। सेम पॉइंट ऑलरेडी हमारे पास वॉल है, तो उसमें अभी क्या करूँगा, विड्थ मार्क करें। अगर आपका सिंगल बेड है तो थोड़ा सा विड्थ कम होगा, डबल बेड है तो ज़्यादा होगा, उसके अकॉर्डिंग आप हाइट। उसके बाद इस पॉइंट को आप draw कर लें, ऐसे लेफ्ट साइड पॉइंट से कनेक्ट कर लें तो ऑटोमेटिक छोटा होगा, लेफ्ट जो हमसे दूर जा रहा है, जो पास है वो बड़ा दिखेगा। अभी हम इसको क्या करेंगे, पॉइंट से राइट साइड पॉइंट से एक्सटेंड करेंगे फॉर लेंथ। बेड का लेंथ कितना होना चाहिए वो हम राइट साइड पॉइंट से एक्सटेंड करेंगे, ठीक है। तो जितना भी आपको बेड का लेंथ लेना है, अगेन प्रोपोर्शन काफ़ी कम लेंगे तो स्क्वायर लगेगा, बेड नहीं लगेगा, तो रेक्टेंगल चाहिए, क्यूबॉइड चाहिए हमें, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या करेंगे, इसमें हाइट ऐड करेंगे हेडरेस्ट का, दो लाइन ऐड कर लें। ये ध्यान रखना कि इस कॉर्नर के नीचे हो, इस कॉर्नर के बियॉन्ड ना जाए, क्योंकि ये वॉल का कॉर्नर है, इसके बियॉन्ड को जाएगा नहीं कोई भी ऑब्जेक्ट। अब हमें पहले जो यहाँ पे कॉर्नर है उससे भी हम एक्सटेंड करेंगे लाइन राइट साइड पॉइंट से, ठीक है। अगर आपने बेसिक किया है तो आपको समझ में आ रहा होगा एक क्यूबॉइड बन रहा है एक, फिर हम उसको डिटेल करके एक बेड में आराम से कन्वर्ट कर लेंगे। इसलिए अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया बेसिक तो मेरे प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, और आपको अगर वीडियोस अच्छे लग रहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे वीडियोस को लाइक कर सकते हैं। और कुछ भी डाउट लगे कोई भी आपको टॉपिक पे तो आप मुझे कमेंट में बताएं। अब देखिए जो कॉर्नर है यहाँ पे, अब इसको हम इरेज करेंगे। उससे पहले जैसे मैंने यहाँ पे हेडरेस्ट का हाइट लिया, सेम पॉइंट से आप एक्सटेंड करें line towards left side point, and इस कॉर्नर से लाइन आप एक्सटेंड करें स्ट्रेट। फिर हमारे पास ये जो एक्स्ट्रा लाइन्स है अभी हम उसको इरेज करेंगे। तो इसलिए जनरली मैं ज़्यादातर लाइट लाइट draw करता हूँ क्योंकि इरेज कम करना पड़े, पर एनीवेज आपको दिखाने के लिए आ, कि कैसे यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मली कैसे बना सकते हैं। तो ये अभी एक बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर है, लाइक थोड़ा हार्ड सरफेस है, बेड एकदम शार्प एजेस। तो अभी इसमें हम पिलोस और मैट्रेस वगैरह ऐड करेंगे। तो क्या करें, मैट्रेस थोड़ा स्मूथ होता है तो, और मैं बेडशीट नहीं दिखा रहा हूँ, बेडशीट ऐड करेंगे तो कवर हो जाएगा। तो कोई और वीडियो में मैं कोई और बेड बनाऊंगा जिसमें बेडशीट हम ऐड कर लें। तो कॉर्नर्स थोड़ा स्मूथ करें दोनों साइड से, यहाँ से भी थोड़ा थोड़ा। अब मैट्रेस का हाइट लें कितना ज़्यादा होना चाहिए, सेम वो भी उसी साइड पॉइंट से हमें ऐड करना है इसे, सेम लेफ्ट साइड पॉइंट से।
ठीक है, तो मान लीजिए अब मुझे एक पिलो वगैरह कुछ ऐड करना है, तो पॉइंट से पिलो आप चाहो तो थोड़ा सा डायगोनल रख सकते हो, एक लाइन फ्री draw करें ऐसे डायगोनल, पॉइंट से नहीं है ये पिलो, जनरली मैं इसे डायगोनल रख रहा हूँ, आप चाहो तो स्ट्रेट भी रख सकते हो। इसे डायगोनल ऐड किया, पिलो का लेंथ कितना है, लेफ्ट साइड पॉइंट से एक्सटेंड करें लाइन सेम। कभी कभी दो दो पिलोज होते हैं तो ऐसे मैं सिंगल ऐड करूँ। तो अभी एक रेक्टेंगल है, तो अभी इसको थ्री डी करने के लिए पिलो थोड़ा सा शार्प एजेस नहीं होता, स्मूथ होगा। फिर इसको इरेज करते हैं। थोड़ा चाहो तो आप ऐसे एक पर्टिकुलर एरिया में थोड़ा हैचिंग कर सकते हो। सेम अब बेड में छोटे छोटे लेग्स होते हैं, तो और एक लाइन draw करें ऐसे नीचे से कॉर्नर से कॉर्नर तक। सेम यहाँ से भी एक्सटेंड करें। अब इसमें हमें छोटे छोटे लेग्स draw करेंगे, तो जो लाइन है इसको हम बाद में रेस करेंगे, तो स्ट्रेट लाइन स्ट्रेट लाइन ये अपने अकॉर्डिंग आप वेरी कर सकते हो। यहाँ से भी फिर लेफ्ट साइड पॉइंट से थोड़ा डेप्थ ऐड करें उसमें, सेम यहाँ से भी। फिर आपको ये लाइन इरेज कर देना है। अब जैसे बेड के पीछे हमें पेंटिंग्स वगैरह कुछ ऐड करना हो, कोई भी फ्रेम, तो अलाइंड हो दोनों साइड, तो एक तो आप ऐसे गाइडलाइन draw कर लें स्ट्रेट स्ट्रेट। अब जितना बड़ा पेंटिंग है, अगर बेड से बड़ा है तो दोनों साइड प्रॉपरली आप इंक्रीज कर सकते हो साइज। तो लेफ्ट साइड पॉइंट से कितना ऊपर आपको रखना है, हाइट पेंटिंग का सेम, फिर same height straight line, already हमारे पास स्ट्रेट लाइन है क्योंकि हमें थिकनेस भी चाहिए पेंटिंग का, ये जस्ट फ्रंट फ्रंट है। <clears throat> हमें पॉइंट से फिर स्ट्रेट लाइन, ध्यान दे जैसे मेरा आई लेवल है उसके जस्ट ऊपर है थोड़ा, तो मुझे उसका स्लाइटली जो लाइन ऐसे draw करोगे पॉइंट से ज्वाइन होगा ये, तो इस पॉइंट से भी जब draw करोगे थोड़ा सा तो हमें इसका बॉटम दिखाई देगा, थोड़ा सा ही, ज़्यादा नहीं। फिर उसके अंदर आप फ्रेम का जो थिकनेस है वुड के फ्रेम का पॉइंट से कोई भी लाइन, जो डायगोनल लाइंस मैं ऐड कर रहा हूँ, बस जो वर्टिकल लाइन है वही हमारा पैरेलल होगा, कोई भी डायगोनल लाइन कोई भी और पॉइंट से नहीं आएगा, इधर राइट से या लेफ्ट साइड से। ठीक है, कॉर्नर्स को मैं से अब ज्वाइन कर लूँ, फ्रेम में ऐसे कट्स होते हैं। फिर हम इसमें कुछ भी ऐसे सीन क्रिएट कर सकते हैं। ये हमारे भी इसमें कुछ perspective का रोल नहीं है। इस तरह ही यहाँ पे मान लो आप प्लग पॉइंट है या साइड टेबल है कुछ भी, तो सेम पहले क्या करें, पॉइंट से हाइट draw करें, फिर पॉइंट से डेप्थ कितना वाइड है वो, करेक्ट, एल शेप बन गया। अब यहाँ पे भी कर सकते हो, फिर ज़्यादा नीड नहीं, हम इरेज करेंगे, एक गाइडलाइन ले लो, एक बॉक्स बन गया, राइट। तो राइट साइड पॉइंट से ही आपको क्या करना है, ऐसे एक्सटेंड करना है, कितना डेप्थ है ना, आप चाहो तो थोड़ा क्लोज भी कर सकते हो। मैं जानबूझ के थोड़ा साइड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे फिर ओवरलैप हो जाएगा तो इरेज करना पड़ेगा बेड, बट टेक्निक सेम रहेगा, still is very close to the bed. Point से एक्सटेंड, ये ध्यान रखें कि कॉर्नर में रहे पॉइंट्स, फिर आप एक्सटेंड करो same right side points, same left side point से टॉप साइड का, सेम यहाँ से स्ट्रेट लाइन, फिर उसमें छोटे छोटे लेग्स, तो और एक लाइन draw करें और एक लाइन, फिर आप इसमें ये सब चीज़ें इरेज कर दो। पहले इसमें लेग्स ऐड कर लो, जैसे बेड में हमने किया सेम दोनों साइड दोनों साइड एक लाइन, फिर डेप्थ सेम स्ट्रेट, फिर राइट साइड पॉइंट से डेप्थ। फिर इसमें हमें पार्टीशन ड्रॉर्स दिखाना है, टू या थ्री जो भी हमें, मैं टू दिखा रहा हूँ। ये सभी मैंने सेपरेटली बताया था, आप वीडियो चेक कर सकते हो जिसमें मैंने नॉर्मली कैसे क्यूबॉइड से कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं वो एक्सप्लेन किया हुआ है। उसी चीज़ को हम अब room के अंदर प्रोपोर्शनली फिट कर रहे हैं। तो आपको अगर प्रोडक्ट आता है तो आप कोई भी perspective में उसको draw कर सकते हो, कोई भी एंगल में, कोई भी साइड में। तो ऐसे हो गया। <clears throat> अब मान लो इसके ऊपर एक लैंप है, तो वो कैसे draw करें, तो एक लाइन draw करें, वो लाइन जनरली सेंटर में होना चाहिए, तो ऐसे आप क्रॉस कर सकते हो दिस फोर कॉर्नर्स को, ऐसे सेंटर पॉइंट आ जाएगा, उससे एक स्ट्रेट लाइन ज्वाइन करें, वो कहीं भी आ सकता है, इस पॉइंट के ऊपर आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, आपके Drawing के अकॉर्डिंग वो चेंज हो जाएगा। मेरे कॉपी करो तो ज़रूरी नहीं, जैसे मेरा आ रहा है वो आपका सेम आए, तो आपके टेबल के टॉप के अकॉर्डिंग वो शिफ्ट होगा। जहाँ भी आएगा वो पॉइंट वहाँ से स्ट्रेट लाइन draw करो आप, जितना हाइट है लैम्प का। अभी हमें बेस चाहिए, तो अगेन राइट साइड पॉइंट से लाइन, लेफ्ट साइड पॉइंट से लाइन, ये जब पॉइंट्स आ रहे हैं बेस क्रिएट हो गया। फिर इसमें आप इसे सर्कुलर बना सकते हो या आप चाहो तो स्ट्रेट भी रख सकते हो ऐसे स्क्वेरिकल बेस। अब इसमें स्ट्रेट लाइन है तो इसमें हम थिकनेस लेंगे, उससे पहले हम लैंप draw करेंगे। तो लैंप एक छोटा सा सर्कल बनाना है आपको, ध्यान रहे सर्कल जब बनाओगे तो जो लाइन है उसके दोनों साइड इक्वल बने वो सर्कल, ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे लाइन है तो ऑफ हो, एक साइड छोटा हो एक साइड बड़ा हो, ऐसे होगा तो लैम्प डिस्प्रोपोर्शनेट हो जाएगा। इसलिए सिलेंडर का ऑब्जेक्ट या दोनों साइड सिमेट्रिक ऑब्जेक्ट में आपको बहुत ध्यान रखना है कि वो सेंटर जो लाइन है उसके दोनों साइड है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, तो जब लैम्प draw करेंगे तो शेप आ जाएगा। ठीक है, तो स्टिल आपको कुछ डाउट लग रहा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मतलब बता सकते हो। तो एक छोटा सर्कल और एक बड़ा सा सर्कल लाइट लाइट draw करें, क्योंकि आई लेवल के नीचे होने की वजह से हमें सिर्फ बॉटम का कर्व दिखेगा, ना कि इनसाइड। सेम ऊपर का पूरा कर्व दिखेगा हमें, एंड उसको ज्वाइन कर लो उससे।
थोड़ा सा हैचिंग। फिर जो स्ट्रिक है, स्ट्रिंगर लाइन है, अब उसमें थोड़ा थिकनेस ऐड करें तो आपका लैम्प कंप्लीट। जो गाइडलाइन है स्ट्रेट लाइन, वो आप उसको इरेज कर सकते हो। सेम इस लाइन को आप एक्सटेंड कर लो कॉर्नर को, और यहाँ पे कहीं छोटा सा स्विच बोर्ड बना सकते हैं हम, स्ट्रेट लाइन, फिर लेफ्ट साइड पॉइंट से एक्सटेंड, फिर यहाँ से वायर, एक स्विच या दो स्विच बना सकते हो उसमें, करेक्ट। ये हो गया हमारा बेड एंड लैम्प। अब इसमें हम और भी डिटेलिंग जैसे ऐड करेंगे, सीलिंग लाइट्स, तो पॉइंट से इस लाइन के थोड़ा सा ऊपर और एक लाइन draw करो, थोड़ा फॉल सीलिंग के लिए थोड़ा गैप देके, फिर पॉइंट से ऐसे लाइन को एक्सटेंड, सेम दोबारा और एक जो ऊपर वाला पॉइंट है उस लाइन के उससे भी एक्सटेंड। फिर इसमें भी आपको अगर लाइट फिट करना हो, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, तो राइट साइड पॉइंट से एक लाइन draw करो उसे, गाइडलाइन, कितना लाइट्स डिपेंड करता है, सर्कुलर है स्क्वायरिकल है। मैं नॉर्मल स्क्वायर लाइट्स फिट करता हूँ, सर्कल लेकिन थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है आपको। हम पहले प्रैक्टिस करेंगे सर्कुलर ऑब्जेक्ट, फिर हम फिट करेंगे। फिर डेप्थ लाइट का, फिर अगेन एक पॉइंट से गाइडलाइन draw करो उसे, लाइट लाइट draw करना क्योंकि पूरा इतना बड़ा नहीं होगा। तो अभी इसके अंदर हम डिवाइड करेंगे लाइट के लिए स्पेस। तो फर्स्ट लाइट सपोज रेक्टेंगुलर, फिर हमें स्पेस देंगे, फिर सेकंड ऐसे लाइन आप ऑल्टरनेट draw कर लो, फिर इसको इरेज कर दो आप। गैप ही धीरे धीरे इंक्रीज होगा। तो जैसे ये मैंने ये वाला लाइन के बीच में गैप कम है, तो टेक्निकली इसमें ज़्यादा गैप होना चाहिए क्योंकि ये सामने है, ठीक है। तो उसको फिर जो फाइनल लाइन से थोड़ा डार्क कर सकते हो।
सेम <clears throat> इस साइड कुछ वॉल पे कुछ दिखाना हो, पेंटिंग्स या कुछ भी, या window दिखा सकते हो वैसे आप। तो हाइट window का draw करें मिडिल में, वॉल के मिडिल में, ज़्यादा नीचे नहीं ज़्यादा ऊपर नहीं। फिर कितना ज़्यादा डेप्थ चाहिए पॉइंट से, सेम इस साइड से भी। फिर डिफाइन कर लो आप लाइन, बॉक्स बन गया। अब हमें जैसे कर्टन्स है कुछ भी है, कुछ draw करना हो तो क्या करें, पॉइंट से लाइन देखिए उस राइट साइड पॉइंट से ही कर्टन्स के लिए पहले हैंग वो ऐड कर लो बाहर। फिर आप इसमें जो भी ऐड करना हो फैब्रिक स्ट्रेट लाइन draw करें, बॉटम सेम गाइडलाइन draw करें राइट साइड पॉइंट से, अनइवन थोड़ा सा कर लें, नीचे रहेगा लेकिन वो पॉइंट से गाइडलाइन लेके रैंडमली ना draw करें। फिर सेम विथ अपर साइड, फिर यहाँ से स्ट्रेट लाइन। अब इसके बाद इसके अंदर लाइक जो window है उसके अंदर आप डिटेलिंग दे दो, जैसे डोर है या कुछ भी। सेम राइट साइड पॉइंट से मिडिल में पहले गाइडलाइन ले लो कि दो चाहिए या तीन चाहिए, डिविजन्स। That's it. कनेक्ट करने के लिए हैंग लाइक फैब्रिक को ऐसे लाइन draw कर लो।
एट द एंड आपको कुछ और भी ऐड करना कर लो। फिर सबसे लास्ट में आपको इसमें draw करना है टाइल्स। तो जैसे आपका कॉर्नर मुझे विजिबल हो रहा है, हो सकता है आपका दिख नहीं रहा, तो क्या करें इक्वली जैसे टाइल्स हम draw करेंगे सामने बड़ा दिखेगा, ऑटोमेटिक छोटा छोटा हो जाएगा। तो कुछ लोग बहुत ज़्यादा अनइवन draw कर लेते हैं, तो कैसे उसको प्रॉपर draw करें, तो जो ऑलरेडी लाइन है उसमें ऐसे लाइन पॉइंट से मार्क कर लो, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा वो जैसे ऑपोजिट साइड आएगा तो बड़ा हो जाएगा हल्का हल्का, ठीक है। तो आपको ग्रेजुअली पता चलेगा छोटा से बड़ा हो रहा है। सेम विद दिस साइड, जैसे अभी ये हाइड है तो आप ऐसे जस्ट मार्क कर लो, क्योंकि वो हम draw नहीं करेंगे जितना लाइक फर्नीचर है जो भी स्पेस कवर कर रहा है, बट एज ए गाइडलाइन आपको पता चल जाएगा। फिर जितना एरिया हमें दिख रहा है उसको पॉइंट से स्टार्ट करो draw करना, तो ऑटोमेटिक क्या होगा, टाइल्स हमारी तरफ आते आते बड़े हो जाएंगे, जो दूर जा रहा है हमसे छोटा हो जाएगा। सो ये एक सही टेक्निक है टाइल्स draw करने का। तो आपका टाइल्स इक्वल होगा सारे फ्लोर पे, अनइवन नहीं होगा। तो देखिए पूरा बेड कवर कर दिया। तो मैं यहाँ से draw नहीं करूँगा रैंडमली, तो मुझे ऑलरेडी मेरे पास पॉइंट है, एक्सटेंड किया, ठीक है, दिख रहा हो छोटे छोटे पॉइंट्स मैंने मार्क किया, हार्डली आपको दिख रहा हो शायद कैमरा में, पर हाँ एज ए गाइडलाइन ओके। और एक पॉइंट है लास्ट यहाँ पे, सेम जैसे बड़ा छोटा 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 हो रहा है, सेम इस साइड से भी वही चीज, बड़ा फिर छोटा छोटा हो जाएगा। सबसे लास्ट में draw करना है आपको लाइक डिटेलिंग फ्लोर का, टाइल्स का, क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्ट इसके बाद प्लेस करो फिर आपको रेज करना पड़ता तो अनटाइडी हो जाता है थोड़ा सा वो sketch, सो इसलिए प्रेफर करें सबसे लास्ट। और बहुत छोटा छोटा टाइल्स भी ना बनाए, क्योंकि फोकस फिर ओवरऑल आई जो है मूव नहीं होगा, सिर्फ फ्लोर पे फोकस हो जाएगा, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। छोटा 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 से बड़ा हो जाएगा, सेम ग्रेजुअली छोटा से बड़ा से छोटा हो रहा है। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। तो कुछ भी डाउट लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन बताएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर हम न्यू है तो, और लाइक करें इस वीडियो को। So thank you so much for watching, see you soon in new video, take care and good bye.